14 फरवरी 2019 को दोपहर करीब तीन बजे बजे जैश ए मोहम्मद जैम के एक आतंकवादी ने श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीपीआरएफ के काफिले में विस्फोटक लेकर जा रहे एक वाहन को टक्कर मार दी थी। पुलवामा में पाकिस्तान समर्थित जैश ए मोहम्मद के आत्मघाती हमलावर द्वारा सीआरपीएफ के काफिले को निशाना बनाकर किए गए हमले में सीआरपीएफ के करीब 40 जवान शहीद हो गए थे। सीआरपीएफ के काफिले में अठहत्तर बसें थीं। इस अटैक के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव बढ़ गया था। इस काफिले में सीआरपीएफ के लगभग 2500 जवान जम्मू से श्रीनगर की यात्रा कर रहे थे। ज़्यादातर जवान वो शामिल थे जो काटकर ड्यूटी पर लौटे थे। लेकिन जब काफिला जम्मू कश्मीर हाईवे पर अवंतिपुरा इलाके में पहुंचा तो लगभग तीन बजे 100 किलो विस्फोटक से भरी कार काफिले में शामिल एक बस से जा टकराए, जिससे जोरदार धमाका हुआ। इस धमाके से बस पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई, लिहाजा इस बस में सवार जवान शहीद हो गए। इस बस में कितने जवान सवार थे इसकी कोई पुख्ता जानकारी अभी नहीं है। बताया ये भी जा रहा है कि कार में सवार जिस आत्मघाती ने इस हमले को अंजाम दिया उसका नाम आदिल था और वो पुलवामा का ही रहने वाला था। 2018 में ही वो जैश ए मोहम्मद संगठन में शामिल हुआ था। इस धमाके की आवाज़ सुनते ही आसपास के बाजारों के लोग दुकानों के शटर डाउन कर भाग खड़े हुए। बता दें कि जेलेटिन की छेड़ें जिसमें नाइट्रोग्लिसरीन होता है, इसे खुफिया एजेंसियों से बचाने के लिए पाँच किलो और दस किलो की मात्रा में ही इकट्ठा किया गया। अधिकारी ने बताया कि अमोनियम नाइट्रेट लगभग 70 किलोग्राम और अमोनियम पाउडर को स्थानीय बाजार से ही खरीदा गया था, जबकि 35 किलोग्राम आरडीएक्स पाकिस्तान से लाया गया था।